हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबको Dipa's Gardening चैनल पर और मैं हूँ दीपा। तो दोस्तों, आज मैं लगाने वाली हूँ बहुत सारे हिबिस्कस की cutting और देखिए कितने सारे cutting मैंने ले लिए हैं। कुछ cutting में तो अभी फूल भी बने हुए हैं और कलियाँ भी है, लेकिन मुझे आज जो है सुबह से जो है हमारे यहाँ पर लग रहा था कि बारिश होगी और यहाँ पर देखिए दो एक्जोरा की cutting भी मैंने ले लिए थे। तो दोस्तों सुबह जो है एकदम बादल, चारों तरफ बादल ही बादल थे, तो मैंने सोचा कि आज शायद बारिश होगी, तो आज बहुत अच्छा टाइम है हिबिस्कस की cutting में लगा लूँ, तो इसीलिए जो है बहुत सारी cutting मैंने ले लिए है। और दोस्तों बहुत दिनों से जो है हिबिस्कस के पौधे को मैंने प्रून नहीं किया था, तो उसकी शेप भी ख़राब हो गई थी, तो इसीलिए जो है उन पौधों को एक शेप ले, शेप में लाने के लिए ही मैंने जो है बहुत सारी cutting ले लिए हैं। तो कोई बात नहीं दोस्तों, अभी जो है मुझे तो लगाना ही है। हालांकि बादल जो है पूरी तरह से जो है हट चुके हैं और धूप भी निकल आए हैं, तो इसी के कारण देखिए मेरे बहुत सारी पत्तियां जो है वो थोड़ी सी मुरझा गए हैं, लेकिन मुझे अभी लगाना है। और देखिए लगाने के लिए दोस्तों नीचे वाली जितनी भी पत्तियां हैं उनको हमें अच्छी तरह से हटा देना है और कम से कम पत्तियां हमें जो है रखने हैं। और दोस्तों cutting लगाने के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ सैंड का यूज़ करी है, क्योंकि आप सब जानते हो मैं जब भी cutting लगाती हूँ ज़्यादातर सैंड के अंदर ही लगाती हूँ। और बहुत सारी कटिंगों की अपडेट वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, आप चाहो तो वो वाली वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर जो है दोस्तों देख सकते हो। हिबिस्कस की cutting जो है पहले भी मैंने लगाई थी, और लेकिन दोस्तों तब जो है बारिश थी तो cutting जो है बहुत सारे लग भी चुके हैं। लेकिन अभी का जो मौसम है तो बिल्कुल जो है आसमान साफ़ हो चुके हैं और अभी जो है इतनी ज़्यादा गर्मी होते हैं और इतनी ज़्यादा धूप निकलती है, तो मुझे पता नहीं ये सब cutting जो है वो चल पाएगी कि नहीं, लेकिन फिर भी दोस्तों मैं कोशिश करूँगी। और देखिए इस तरह से जो है मैं सारे cutting को, cutting के जो नीचे वाले पत्तियाँ हैं उनको हटा दिए हैं। और अभी मैं cutting को लगाने के लिए जो है एलोवेरा का जेल का इस्तेमाल, एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस तरह से देखिए लगाने के बाद दबा देना है और अच्छी तरह से दबाना है ताकि cutting बिल्कुल हिल, हिल नहीं पाए। दोस्तों अगर cutting हिलते हैं तो आपकी जो है cutting सक्सेसफुली ग्रो नहीं होते हैं। तो इस तरह से जो है अच्छी तरह से आपको cutting को नीचे दबा देना है और अच्छी तरह से जो है प्रेस करना है इस तरह से देखिए, ताकि cutting बिल्कुल भी हिल नहीं पाए। तो बस इस तरह से जो है लगा देना है और उसके बाद जो है पानी दे देना है और अच्छी तरह से जो है पूरी पत्तियों पर भी स्प्रे कर देना है, पूरी टहनी को अच्छी तरह से भिगो देना है।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सारे कटिंगों को मैंने लगा दिया है इस तरह से और अभी जो है अच्छी तरह से इन पर जो है पानी दे दूँगी। इस तरह से देखिए मैंने जो है अच्छी तरह से जो है पानी दे दिए हैं। और दोस्तों अभी तो बारिश बिल्कुल भी नहीं होगी तो इसीलिए जो है मैं इन कटिंगों को इस तरह से जो है प्लास्टिक कवर से कवर कर लूँगी ताकि जो है मेरी cutting ख़राब ना हो। यहाँ पर देखिए कुछ दिन पहले मैंने कुछ cutting लगाई थी और इस तरह से देखिए प्लास्टिक से मैंने कवर कर ली थी ताकि अंदर जो है अच्छी ह्यूमिडिटी मिले और मेरी cutting जो है वो ख़राब ना हो। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने इस पर जो है दो cutting लगाई थी और इस तरह से देखिए यहाँ पर ये देखिए इस तरह से देखिए मेरी दोनों cutting जो है अभी तक एकदम ठीक है और जितनी भी पत्तियों को पत्तियों के साथ मैंने लगाई थी हर एक पत्तियाँ भी अभी तक ठीक है। तो ये एक तरीका है दोस्तों, अगर आपके यहाँ पर बारिश नहीं हो रही है तो इस तरह से कटिंगों को आप कवर कर सकते हो और ताकि cutting आपकी ख़राब ना हो और लग जाए। तो इसीलिए दोस्तों आज मैंने जितनी भी cutting लगाई है वो सबको कोशिश करूँगी इस तरह से कवर कर लेने की। और अगर अगर जो है बारिश होती है कल परसों तो तब मैं जो है इस ढक्कन को हटा दूँगी और cutting को जो है बारिश पर रख दूँगी। तो इस तरह से देखिए फिर से जो है मुझे कवर कर लेना है और जिस इस तरह से कवर करने के बाद दोस्तों अच्छी तरह से जो है बांध देना है ताकि बिल्कुल भी होल ना रहे और इसके अंदर जो है ह्यूमिडिटी अच्छी बने। इस तरह से बस देखिए। और दोस्तों आज जो है मैंने कुछ पौधे की repotting भी किए हैं। बहुत दिन से जो है ये जो है देखिए इसकी जो है रूट्स बाउंड हो रही है। यहाँ पर दो तीन पौधे ऐसे हैं, तीन पौधे हैं जिनकी रूट जो है बाउंड हो रहे हैं, तो इनको मुझे रिपोर्ट भी करना था, तो इसलिए आज मैंने इनकी जो है रिपोर्ट भी कर दिए है। ये फाइकस देखिए, इसकी रूट्स आप देख सकते हो, इस तरह से जो है एकदम एक शेप ले रहे हैं राउंड राउंड से, इतनी रूट्स इसकी बन चुके हैं। और उसके बाद दोस्तों ये देखिए, ये जो है पर्पल कलर की एक हिबिस्कस की cutting है जो बहुत दिन पहले मैंने लगाई थी और इस पर देखिए पॉलीबैग के अंदर ही ये जो है इस पर जो है कलियाँ भी आ रहे हैं, उनको भी आज मुझे रिपोर्ट करने हैं। और इसके नीचे एक जेट की cutting मैंने लगा के रख दी थी, तो ये भी देखिए अच्छी तरह से जो है लग चुके हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो मिट्टी मैं ले, ले रही हूँ पौधे को रिपोर्ट करने के लिए, ये मेरे नॉर्मल गार्डन सॉइल है और इसके साथ मैंने गोबर खाद लिए हैं और थोड़ी सी जो है नीम की खली लिए है और उसके साथ मैं मिला दूँगी सैंड। तो उसके साथ ही दोस्तों मैंने मिक्सचर को तैयार कर लिए हैं। और अभी देखिए पहला जो हिबिस्कस का पौधा है उसको मैं रिपोर्ट करने वाली हूँ। तो इस तरह से देखिए नीचे से जो है इसकी जड़ें निकल के आई थी, तो इस तरह से देखिए कितनी अच्छी इसकी जड़ें बन चुके हैं पॉली बैग के अंदर ही। और ये जो जेट का cutting है इस पर भी देखिए बहुत अच्छी रूटिंग हो चुकी है। तो बस हमें जो है इस तरह से लगा देना है।
तो बस इस तरह से मैंने लगा दिए हैं। और जेट को भी एक छोटी सी पॉट है उसके अंदर लगा दूँगी। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जट्रोफा की जो तीन cutting मैंने लगाई थी, एक पर तो देखिए फ्लावर भी आ रहे हैं तो इनको भी आज मुझे जो है रिपोर्ट करने हैं। ये देखिए तीनों के तीनों cutting ही जो है लग चुके हैं। ये देखिए ये और दो cutting है तो आज मैं इनको भी रिपोर्ट कर दूँगी। और ये जो फाइकस का पौधा है दोस्तों, ये देखिए ये देखिए इसकी रूट्स एकदम से बहुत सारे रूट्स बन चुके हैं इसकी। तो इसको मैं बड़ा पॉट दे रही हूँ तो इसीलिए जो है अभी मैं इसकी रूट की कोई प्रून नहीं कर रही हूँ क्योंकि पॉट बड़े हैं तो इसलिए मैं सिर्फ इसको ऐसे ही लगा रही हूँ। और उसके बाद दोस्तों ये देखिए ये ड्रेसिना की एक वैरायटी है तो ये इसको भी मैंने cutting से ही तैयार करी थी और इसकी रूट्स भी आप देख सकते हो। तो इसकी जो रूट्स है नीचे वाले रूट्स मैं काट रही हूँ इस तरह से देखिए, ये देखिए इस तरह से जो है नीचे वाले रूट में काट रही हूँ और उसके बाद जो है इसको रिपोर्ट कर दूँगी। इस तरह से मैंने काट दिए हैं और अभी जो है बस मैं इसी पॉट तो इसी पॉट पर मैं इस पौधे को जो है रिपोर्ट कर दूँगी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने सारे पौधे को जो है लगा लिए हैं, ये देखिए। तो लगाने के बाद तुरंत जो है अच्छी तरह से हमें पानी दे देने हैं। और इन सारे कटिंगों को इस तरह से मैंने कवर भी कर लिए हैं, इस तरह से देखिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही है। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को। और तो मिलते हैं दोस्तों और एक वीडियो पर और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।